Welcome to StudyIQ, I am Amit Varidhi Kilor. हमारे नेबरिंग कंट्रीज जैसे कि बांग्लादेश, भूटान, nepal, उसके साथ इंडियन गवर्नमेंट अलग-अलग प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट करता रहता है। कभी एनर्जी से रिलेटेड, कभी हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड, कभी रेलवेज से रिलेटेड, कभी, अ, हाईवे से रिलेटेड, ताकि उनके हमारे देशों के बीच में कनेक्टिविटी बढ़ी रहे, दोनों देशों का फायदा हो, ट्रेड हो, थोड़ा सा टूरिज्म भी एक दूसरे से बढ़ता रहे। इसी कॉन्टेक्स्ट में भारत और nepal के बीच की रेल कनेक्टिविटी का एक बड़ा ही मेजर और महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट अभी अभी रिसेंटली कंप्लीट हुआ है, जिसकी टेस्ट रन करवाई गई है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने अपने ट्विटर के द्वारा बताया, उन्होंने एक नोटिफिकेशन दी कि जयनगर बर्दीवास रेल परियोजना, तो जयनगर भारत में बिहार में पड़ता है और बर्दीवास जो एक, अ, जगह का नाम है वो बेसिकली nepal में पड़ता है। तो बर्दीवास को जयनगर से जोड़ने के लिए एक रेल परियोजना चलाई जा रही है, एक रेल प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है कि उनके बीच में एक रेल की पटरी बिछाई जाएगी। इसका पहला चरण जो कि जयनगर से nepal के कुर्था, तो basically this is a long 70 kilometres of the railway line, तो उसमें जयनगर से कुर्था तक 35 किलोमीटर का जो first phase of the railway line है वो कंप्लीट हो गया है। तो रेल्स जब बनकर कंप्लीट हो जाती है तो उनके ऊपर एक टेस्ट रन के लिए रेल भी चलानी पड़ती है, तो वहीं पर उसी पर हमने रेल चलाकर देखी है 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, सफलतापूर्वक हो गया है। बढ़िया रेल लाइन बन गई है, उसके ऊपर बढ़िया स्पीड से रेल चलाकर देख ली गई है। इससे दोनों देशों के बीच की आवाजाही भी आसान होगी एंड then आसपास के क्षेत्रों का ऑब्वियसली विकास भी होगा। हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर और रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर का ये एंसिलरी कॉन्सिक्वेंस होता है कि बेसिकली जहां से भी गुजरते हैं तो आसपास के जो क्षेत्र होते हैं उनका विकास होना स्टार्ट हो जाता है, वहां पर इन्वेस्टमेंट फ्लो करने लग जाती है, टूरिज्म बढ़ जाता है, लोगों को रोजगार मिलता है, लोग एक, एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ट्रेवल कर सकते हैं। सो इस कॉन्टेक्स्ट में याद रखिएगा, जयनगर से लेकर बर्दीवास nepal का जो ये रेल प्रोजेक्ट है काफी महत्वपूर्ण है इंडिया और nepal की कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए। अब यहां पर ये जो आप मिडल लाइन देख रहे हैं, this is basically Nepal border, ये nepal बॉर्डर है। एंड यहां पर जयनगर, जयनगर nepal बॉर्डर से भारत की तरफ सिर्फ 4 किलोमीटर दूरी है। इस जगह से लेके ये कुर्था यहां तक basically first phase of the Indian railways Jaynagar Bardibas. अच्छा, यहां पर अगर आप इस मैप को ध्यान से देखेंगे, कुर्था के बाद अगर आप आगे जाएंगे so this here is Bardibas, तो यानी कि जो पूरी की पूरी रेल प्रोजेक्ट है वो जयनगर से बर्दीवास को जोड़ने के लिए है। हाउएवर फर्स्ट फेज 35 किलोमीटर का फर्स्ट फेज जो कुर्था तक है वो कंप्लीट हो गया, उस पर टेस्ट रन भी हो गई है। इसका मतलब यह है कि अभी बर्दीवास तक और आगे जाना है, the project will continue from here on. Recently यहीं पर स्पीड ट्रायल किए गए, रेल चला दी 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, newly gauge section between the Jaynagar and Kurtha, जो कि बेसिकली nepal में लोकेटेड है। अगर हम पूरे प्रोजेक्ट की बात करें तो ये हो गया हमारा जयनगर, जो कि बिहार में मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, and this here is Bardibas, ठीक है। तो यहां तक 70 किलोमीटर का जो ये रास्ता है इसको रेल के द्वारा जोड़े जाना है, ठीक है। इस पूरे प्रोजेक्ट को नाम है जयनगर बीजलपुर बार्दीबास। तो ये बीजलपुर यहाँ पर एरिया है, तो इसको पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को इसको जयनगर बीजलपुर बारदीवास का नाम दिया गया है, जो कि सारा का सारा इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड है। तो रेल्स हम बना रहे हैं, उसके ऊपर जो इंजन होगी, जो रेलवेज होंगी, वो भी हम प्रोवाइड करेंगे और उसको इंफ्रास्ट्रक्चर को हम फंड भी हम ही कर रहे हैं। दो लैंड ऑब्वियसली nepal गवर्नमेंट की, nepal के अंदर ही लैंड पड़ती है तो nepal गवर्नमेंट उसको प्रोवाइड करती है। अब जो ये जयनगर से कुर्था सेक्शन है ये तो फैसिलिटेट हो ही चुका है, इससे डेवलपमेंट भी होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड इसके बाद अब उसके बाद आगे जाके बिजलापुर और उसके बाद आगे जाके बर्दीवास तक पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा। जयनगर, बीजलपुर, बर्दीवास, ये जगहों के नाम याद रखिएगा क्योंकि आपसे exam में यूजुअली जो exam होते हैं स्पेसिफिकली रिलेटेड टू जो बिहार पीसीएस के जो exam होंगे या फिर बिहार एससी, बिहार एसआई के जो भी एग्जाम्स होंगे, वहां पर ये ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन डेफिनेटली पूछी जा सकती है। तो ये स्पेसिफिकली हमारे बिहार के छात्रों के लिए ये इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि ये रेलवेज के द्वारा जो प्रोजेक्ट है और इंडो nepal कनेक्टिविटी जो है वो बिहार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काफी पूछा जाता है। हाउएवर I am hoping कि हमारे कुछ nepal के छात्र भी हमें देख रहे हो, हाइपोथेटिकली आपके वहां पर अगर कोई exam होता है तो देखो वो भी बराबर के लेवल पर वहां पर पूछा भी जा सकता है। I am hoping कि कोई ना कोई नेपाली स्टूडेंट जरूर होगा हमारे साथ। Bihar has been linked to Kurtha in Nepal under the first phase of the project, no doubts about it. And इस लाइन को बेसिकली बीजलपुरा एक्सटेंड किया जाएगा। The new railway line Bijalpura के बाद उसके बाद बारदीबास तक एक्सटेंड कर दी जाएगी। तो देखो फुल इसको अगर हम पूरा फिजिकली ज्योग्राफिकली समझने की कोशिश करते हैं तो शॉर्ट तरीके से ये सारे के सारे नाम याद करने का ये तरीका है। सबसे पहले हमें याद करना है कि जयनगर बिहार के अंदर nepal जो बॉर्डर है उससे बस चार किलोमीटर अंदर एक जगह है बिहार में मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में जिसका नाम है जयनगर। ठीक है, अभी अगर हम गाड़ी से जाते हैं तो एक रास्ता है एक घंटा चालीस मिनट का, दूसरा ये इधर से घूम के जाएंगे तो दो घंटे का रास्ता चल जाएगा। अब यहां से लेके यहां तक सीधा एक पैंतीस किलोमीटर की रेल लाइन बिछा दी गई है, सक्सेसफुली उसके ऊपर टेस्ट रन हो चुके हैं। इसी चीज को एक्सटेंड करेंगे, जब ये जयनगर से कुर्था तक की रेल लाइन बन गई है, अब इसको एक्सटेंड किया जाएगा बीजलपुरा तक, जो कि कुर्था से बेसिकली उन्नीस बीस किलोमीटर आगे पड़ता है Bijalpura. And then once we are done with this, ये कुर्था हो गया, ये उसके बाद बीजलपुरा हो गया और उसके बाद ये बारदीवास तक पहुंच गया। ये पूरी की पूरी सत्तर किलोमीटर की जो रेल लाइन है ये सारी की सारी भारतीय मिनिस्ट्री, भारतीय गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के द्वारा फंडेड है। तो इस पे साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए का खर्चा आया है, पहले पैंतीस करोड़ के लिए, उसके बाद then it will be continued और टोटल सत्तर किलोमीटर। तो इंडो nepal जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ही ज्यादा बेहतरीन हो जाएगी एंड ऑब्वियसली इसका फायदा भी होगा। फायदा कैसे होगा? क्योंकि इसी, इसी रास्ते पर जो यहाँ पर ये रेलवे लाइन बिछाई जा रही है, यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट पिलग्रिम प्लेस भी है। कौन से वाला? Specifically speaking Janakpur. This railway route has Janakpur, जो कि वर्ल्ड फेमस पिलग्रिम प्लेस है, हिंदुओं के लिए भी बड़ा ही महत्वपूर्ण है, बुद्धिज्म के लिए भी बड़ा महत्वपूर्ण है। तो उस पर जाने के बिहार के जो तराई रीजन में एरियाज में जो लोग रहते हैं उनकी वैसे भी वहां पर कई बार वहां पर विजिट्स रेगुलरली लगी रहती हैं, क्योंकि भाई अपना पिलग्रिम सेंटर तो है ही है। सो इसके वजह से वहां पर आना जाना, टूरिज्म भी बेसिकली nepal को उसका फायदा होगा। Now this pilgrim centre is situated at 29 kilometre from the Jaynagar, ठीक है, तो रास्ते में ही पड़ता है, हमारे कुर्था के रास्ते में पड़ता है ये। And now from it will be connected with the railways. Infrastructure की डेवलपमेंट ही एक्चुअली में देश की सच्ची डेवलपमेंट होती है। तो बड़ा ही प्यारा प्रोजेक्ट चल रहा है भारत और nepal की मैत्री के उसके एवज में। बिहार वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो जरूर ध्यान से रखें। बीपीएससी के जो एग्जाम्स, बीपीएससी या बिहार एसएससी या फिर बिहार एसआई या जनरल नॉलेज की अगर आपको कोई और कोर्सेज चाहिए तो वो भी studyiq की एक बार वेबसाइट पे जरूर चेकआउट करना। आपके जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उनके लिए कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। तो अभी जब तक पैंडेमिक चलेगा तो हमें घर से ही तैयारी करनी है, तो definitely open study IQ website और बिहार के एग्जाम्स का नाम सर्च करो, आपको कोर्स मिल जाएंगे। अगर आपको कोई और बात है तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे जरूर ज्वाइन कीजिएगा। I will see you in the next class.